वेलकम फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल indian kanoon in hindi में। तो आज की वीडियो में हम Supreme Court के द्वारा दिए गए एक LATEST JUDGEMENT के बारे में बात करेंगे, जो कि IPC की सेक्शन 498A को लेकर आया है। मामला ये था कि इस मामले में पत्नी ने अपने पति के खिलाफ 498A का मामला दर्ज करवाया हुआ था, जिसमें लोअर कोर्ट से पति को दो साल की सज़ा सुनाई गई। फिर पति ने अपील डाली और अपीली अदालत ने भी पति की सज़ा को बरकरार रखा। इसके बाद पति आया हाई कोर्ट में। हाई कोर्ट ने भी यही कहा कि सज़ा में इंटरफेयर करने का कोई मतलब दिखता नहीं है, लेकिन हाई कोर्ट ने पति की सज़ा को कम कर दिया, जो कि दो साल से घटाकर छः महीने की सज़ा कर दी गई। इसके बाद मामला आया माननीय Supreme Court में। तो Supreme Court में पत्नी के वकील ने कहा कि पत्नी अब केस को कंटेस्ट नहीं करना चाहती, वो अपने पति के साथ रहना चाहती है। जब Supreme Court ने सभी चीज़ों को देखा तो कहा कि आप केस को कंटेस्ट नहीं करना चाहते, इसके आधार पर तो कुछ नहीं कहा जा सकता। और माननीय अदालत ने पति की सज़ा को कम करते हुए कहा कि पति अब जितनी भी सज़ा भुगत चुका है वो सफिशिएंट है और वो हो चुकी थी, और अब पति को जेल से बाहर करने के ऑर्डर कर दिए गए। तो आई होप दोस्तों इस मामले में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो इस जजमेंट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां पर जाकर आप इसे डाउनलोड करके पढ़ भी सकते हैं। वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।